हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग पढ़ रहे हैं Geography का eighth chapter, that is Economy and occupation. Eventually मैंने इसको जुलाई में ही ख़त्म कर दिया होता Geography को टोटली, बट यहाँ तक बात आ गई, ठीक है, दिसंबर पहुँच गया। बट डोंट वरी, अब मैं इसको एंड कर दूंगा। आज एट्थ चैप्टर, कल नाइन्थ चैप्टर, एक शॉट में एज you know. तो Economy and occupation, यहाँ पे हम लोगों की जो इंडिया की Economy है उसको ब्राज़ील की Economy से कंपेयर किया गया है, साथ ही दोनों का occupation भी कंपेयर किया गया है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो आपको एक ग्राफ दिख रहा है। ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज, आपको एग्जाम में आ सकता है इवेल्युएशन के लिए। ओके, सो जो यहाँ पे रेड वाला है वो इंडिया का है, और जो ग्रीन वाला है वो यूएसए का है, और जो ब्लू वाला है वो ब्राज़ील का है। तो ये ग्रॉस नेशनल इनकम है, ठीक है, मतलब कितना कंट्री कौन कितना कमाता है। तो विच कंट्रीज इनकम, ये क्वेश्चन वगैरह आप अटेम्प्ट कर सकते हैं खुद से, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो यूएसए का पहले 1960 में हमारे जैसा ही हाल था, कुछ खास उसका भी ग्रोथ नहीं था, बट 1980 में देखो यूएसए कहाँ पहुँच गया, और ब्राज़ील इंडिया से देखो आगे है थोड़ा सा। फिर 2000 में यूएसए और आगे पहुँच गया और ब्राज़ील भी इंडिया से आगे चल रहा था। फिर 2016 में यूएसए ने आसमान छू लिया, इसीलिए इसको one of the developed country बोलते हैं। ऐसे ही थोड़ी ना यूएसए को one of the developed country बोलते हैं। और हमें जो इंडिया था, ये अच्छी बात है कि जब हमारा इंडिया है वो ब्राज़ील से आगे चला गया। इसमें 2000 में पीछे था, 1980 में पीछे था, 1960 में लगभग सेम था, बट 2016 में हमारा इंडिया आगे जा चुका है। तो यहाँ पे डिफरेंस वगैरह कैलकुलेट करना है, आप लोग यहाँ से माइनस करके कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एक टेबल यहाँ पे दिया है जहाँ पे आपको पहचानना है। एक होता है पब्लिक सेक्टर। पब्लिक सेक्टर मतलब गवर्नमेंट पूरी तरीके से उसका आ, खर्चा वगैरह उठाएगी। एक होता है प्राइवेट सेक्टर, जहाँ पे कंपनियाँ अपना खुद खर्चा उठाएंगी, उसमें सरकार का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। तो ब्राज़ील में जो बैंकिंग है वो प्राइवेट भी है, पब्लिक भी है। हमारे इंडिया का भी वही हाल है, प्राइवेट भी है और पब्लिक भी है। यहाँ पे आपको फिल करना है। फिर रेलवेज़ जो हैं वो ब्राज़ील में प्राइवेट भी हैं, पब्लिक भी हैं, बट हमारे इंडिया में रेलवेज़ कैसे हैं, लार्जली पब्लिक हैं, ठीक है, लार्जली कैसे हैं वो पब्लिक हैं। फिर एयरवेज़ जो हैं ब्राज़ील में वो प्राइवेट और पब्लिक दोनों टाइप के हैं। इंडिया में इंडिया में ज़्यादातर ज़्यादातर प्राइवेट है और लिटिल पब्लिक है, ठीक है, largely private and little public. फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन जो है ब्राज़ील में वो लार्जली पब्लिक है, और हमारे इंडिया में प्राइवेट और पब्लिक दोनों है, private and public both, you can write. Iron and steel industry जो है ब्राज़ील में वो लार्जली पब्लिक है।
तो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री हमारे इंडिया में प्राइवेट एंड पब्लिक दोनों है। फिर हेल्थ प्राइवेट और पब्लिक दोनों है ब्राज़ील में, इंडिया में भी सेम हालत, प्राइवेट भी है पब्लिक भी है। एजुकेशन लार्जली पब्लिक है ब्राज़ील में और छोटी प्राइवेट है, बट हमारे इंडिया में उल्टा है, हमारे इंडिया में लार्जली पब्लिक है, सॉरी लार्जली प्राइवेट है और लिटिल पब्लिक है। ठीक है, आप लोगों ने भी देखा होगा प्राइवेट स्कूल वगैरह ज़्यादा हैं। टेलीकम्युनिकेशन वहाँ पे प्राइवेट और पब्लिक दोनों है, बट हमारे इंडिया में लार्जली प्राइवेट है, है ना। जियो एयरटेल सब कुछ तो प्राइवेट ही है और पब्लिक बहुत कम है, largely private and little public. चलो ये फिल कर लेना। अब देखते हैं primary occupation, tertiary occupation and secondary occupation होता क्या है ये। समझ लो मैं गन्ने की खेती कर रहा हूँ, ठीक है, ये गन्ना है हम लोगों का, मैं गन्ने की खेती कर रहा हूँ और मैंने इसको उगाया, तो वो एग्रीकल्चर कर रहा हूँ मैं इन द सेंस. तो ये एग्रीकल्चर जो मैं कर रहा हूँ ये हुआ मेरा प्राइमरी occupation. अब इसके बाद गन्ने बहुत सारे उग गए तो मैंने बोला चलो इंडस्ट्री में दे देते हैं, वो इसका चीनी बना देंगे या गुड़ बना देंगे, जो भी मन करे वो। तो मैंने इंडस्ट्री में गया और उनको ये गन्ने दे दिए और इन्होंने उसका गुड़ बनाया। तो उन्होंने जो काम किया उसको बोलेंगे सेकेंडरी occupation. और फिर उन्होंने गुड़ बनाया और चीनी बनाया और फिर उसको बेच दिया। तो जो बेचा उन्होंने उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे टर्सरी occupation. समझे? जैसे मैंने एक मूवी बनाई या फिर एक कार्टून बनाया, समझ लो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ अभी, तो ये मेरा प्राइमरी occupation है। फिर मैं इसको अपलोड पे लगाऊंगा, यूट्यूब अपलोड करेगा तो वो होगा सेकेंडरी occupation. और फिर लास्ट में जब यूट्यूब उसको पब्लिक कर देगा तो वो हो जाएगा टर्सरी occupation. तो उसी तरीके से मैंने एक मूवी बनाई, वो हुआ प्राइमरी occupation. फिर उसके बाद उस मूवी की एडिटिंग, प्रोड्यूसिंग, डायरेक्टिंग, पता नहीं क्या क्या उसमें इन्वॉल्व रहेगा, है ना। अ, कहीं पे आवाज़ ज़्यादा है उसको धीमा करना है, कहीं तेज़ करना है, कहीं पे कुछ ऐड करना है, कहीं से कुछ निकालना है, सीन काटना है, सीन डालना है, कई सारे सीन्स उसमें रहते हैं। तो वो हो गया सेकेंडरी occupation. फिर उसके बाद उस मूवी को मैं टेलीविज़न पर ब्रॉडकास्ट कर दूँ तो वो हो जाएगा टर्सरी occupation. अब डिफरेंस समझ में आया? चलो यहाँ पे टेबल दिया है, इसको फिल करते हैं। टेलीविज़न ब्रॉडकास्टिंग अभी अभी मैंने बताया टर्सरी occupation है। बी कीपिंग मतलब मधुमक्खियों को पालना, वो हो गया प्राइमरी occupation. रस्सियों को बनाना, ठीक है, रस्सियों के लिए जो सामान लगता है वो उगने में प्राइमरी occupation और बनाने को सेकेंडरी occupation. अगर इसको प्रोड्यूस करने को बोला होता तो वो टर्सरी होता। जगरी मेकिंग मतलब गुड़ बनाना, अभी मैंने बताया सेकेंडरी हो गया। Producing blades secondary, construction work, construction भी सेकेंडरी क्योंकि कंस्ट्रक्शन के लिए जो सामान है वो प्राइमरी है। एक्सट्रैक्टिंग और ये तो प्राइमरी हो गया, ठीक है। ऑटोमोबाइल कार वगैरह बनाना सेकेंडरी, राइस उगाना प्राइमरी, टीचिंग टर्सरी है, बसेस को चलाना टर्सरी है और फैसिलिटीज़ वगैरह सब टर्सरी हैं। तो I hope कि आप लोगों को इनमें डिफरेंस समझ में आया होगा। Now we will move to the geographical explanation. An economy of a country depends on the economic activities carried out in the country. किसी भी कंट्री की जो Economy है वो डिपेंड किस पे करती है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पर जो कि कंट्री में ली जाती हैं। आप लोगों ने पढ़ा होगा तीन टाइप की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, ठीक है। In figure 8.2 the pie chart shows the contribution of each sector. यहाँ पे आप लोगों को 8.2 में देखो पाई चार्ट एक बनाया है तो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी पर बनाया है। तो आप लोग अगर ध्यान से देखोगे इंडिया और ब्राज़ील को, ठीक है, ये परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन है, मतलब कितने लोग लगे हुए हैं उस काम में, और ये कंट्रीब्यूशन है कि जीडीपी जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है, ठीक है, जीडीपी इंडिया का काफ़ी लो हो गया था बीच में, बांग्लादेश आगे चला गया था सोचो इंडिया से। तो ये जो जीडीपी होता है उसमें कितना कंट्रीब्यूशन है और यहाँ पे कितने लोग इन्वॉल्व हैं इसमें, प्राइमरी, टर्सरी और सेकेंडरी में। प्राइमरी हम लोगों का नीला वाला शो कर रहा है, सेकेंडरी हम लोगों का ऑरेंज वाला शो कर रहा है और टर्सरी हम लोगों का ग्रे वाला शो कर रहा है। ठीक है, ग्रे वाला क्या शो कर रहा है, टर्सरी। तो ब्राज़ील को आप लोग ध्यान से देखो, यहाँ पे प्राइमरी इतना कम, प्राइमरी सिर्फ 5.5 परसेंट, ओ एम जी, सिर्फ 5.5 परसेंट ये लोग प्राइमरी occupation में इन्वॉल्व हैं। सेकेंडरी में 27.5, चलो ठीक है, टर्शरी में 67 परसेंट। इसीलिए इन लोगों का जो जीडीपी है वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है, मतलब टर्शरी से ही इनका घर चलता है, मतलब कंट्री चलती है टर्शरी से ही, प्राइमरी से बहुत कम। एग्रीकल्चर वगैरह, फिशिंग वगैरह, जानवरों को पालना, एनिमल हस्बेंड्री सब बहुत कम दिखेगा वहाँ पे। फिर सेकेंडरी मतलब इंडस्ट्री, फैक्ट्री आपको बहुत सारी दिखेंगी। फिर इंडिया की बात करें तो 17 परसेंट लोग यहाँ पे एग्रीकल्चर करते हैं, सॉरी 17 परसेंट जी डी पी यहाँ पे एग्रीकल्चर से जाता है। फिर 26 परसेंट फैक्ट्री इंडस्ट्री से, फिर 57 परसेंट बाकी सबसे। अब देख लेते कि कितने लोग इन्वॉल्व हैं कहाँ। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, इंडिया में लगभग 50 परसेंट के करीब लोग इन्वॉल्व हैं प्राइमरी occupation में, मीन्स खेती बाड़ी करने में, 24.3। और देखो टर्शरी में कितने कम हैं, टर्शरी में सिर्फ 27 परसेंट लोग हैं, ठीक है, 26.9 मतलब 27 परसेंट लोग सिर्फ टर्शरी में हैं। इसीलिए हम लोगों का जो फ़ायदा है, जो इनकम है, काफ़ी कम है, क्योंकि एग्रीकल्चर से उतना फ़ायदा नहीं है। और एग्रीकल्चर में लगना भी इसलिए पड़ रहा है because 130 करोड़ लोगों की आ, मतलब खाने के लिए उनका इंतजाम करना, तो उसके लिए एग्रीकल्चर ज़रूरी है। हालांकि ब्राज़ील में बहुत ज़्यादा कम पॉपुलेशन है इसीलिए। बाकी सेकेंडरी ठीक ठाक है हम लोगों का। ब्राज़ील में देखो 71 परसेंट टर्शरी occupation होता है, इसीलिए लोगों का जो इनकम वगैरह वो ज़्यादा रहता है। 19 परसेंट सेकेंडरी ठीक ठाक है, only 10 percent, only 10 percent लोग इन्वॉल्व रहते हैं इसमें एग्रीकल्चर वगैरह में, मतलब जो बहुत पुराने ज़माने के होंगे वही लोग लगे होंगे, बाकी सब अब टर्शरी पकड़ चुके हैं, ठीक है। बट इनका घाटा भी होने वाला है क्योंकि खाने वाने की कभी कमी हो सकती है, बट इंडिया में ऐसा नहीं होगा। तो ब्राज़ील को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है टर्शरी से, इंडिया को भी, बट इंडिया का जो सब कुछ है वो बैलेंस है। इंडिया का क्या है, बैलेंस है, बट ब्राज़ील का बैलेंस नहीं है, देखो है ना, कुछ बहुत ज़्यादा है कुछ बहुत कम है। तो पर कैपिटा इनकम देखो आप लोग, पर कैपिटा इनकम यहाँ पे जो आपको ग्राफ दिखाया था उसका ही देखो। तो ब्राज़ील का 1960 में इनकम था 260, 1980 में हो गया 2010, ठीक है, यूएस डॉलर में।
फिर 3060 हो गया 2000 में और 2016 में हो गया 8840। और इंडिया का नब्बे डॉलर सिर्फ था 1960 में, ठीक है, और 280 डॉलर हुआ जब ब्राज़ील का 2000, मतलब 10 गुना का अंतर है यहाँ पे देखो। फिर 450 हुआ 2000 में, जबकि ब्राज़ील का 3000 पे पहुँच चुका था, 8 गुना अंतर है। फिर यहाँ पे अट्ठासी सौ ब्राज़ील का था और इंडिया का सिर्फ 1600, 5 गुना अंतर है। Look at the difference and look at the USA, 3215 1960, then 4000 in 1980, not that much difference. So 14,230 in 1980, after that 37,000 in 2000 and then 56,000. Look at the difference. इनका इंक्रीमेंट देखो कितना तेज़ी से हुआ है यूएसए का, और वहीं इंडिया का देखो काफ़ी कम है, ब्राज़ील का बहुत ज़्यादा हुआ है, है ना। तो which country has a higher percentage of population engaged in primary activities? India का। फिर कौन सी कंट्री का कंट्रीब्यूशन टर्सरी एक्टिविटीज़ को ज़्यादा है? ब्राज़ील का, है ना, कंट्रीब्यूशन देखो उसका ज़्यादा है। फिर कौन सी कंट्री का जो शेयर ऑफ सेकेंडरी एक्टिविटी है वो ज़्यादा है जीडीपी में? कौन सी कंट्री है? इंडिया। ओके, कंट्रीब्यूशन की बात करें तो इंडिया पीछे है ब्राज़ील से, बट पॉपुलेशन की बात करें तो इंडिया आगे है ब्राज़ील से। Can we say that Brazil is an agriculture economy like India? बिल्कुल नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि एग्रीकल्चर तो वहाँ पे 5.5% होता है, तो ये हम लोग नहीं कह सकते। In figure 8.1 we saw that India has a higher national income than Brazil. Brazil is one of the world giants of mining, agriculture and manufacturing. तो माइनिंग करना, एग्रीकल्चर और मैन्युफैक्चरिंग में क्या है कि जो उसका फ़ायदा है वो ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, और ये काफ़ी ज़्यादा जाइंट कंट्री है यहाँ पे। And it has a strong and rapidly growing service sector. तो इंडिया में जो टर्सरी occupation है वो धीरे धीरे ग्रो करते जा रहा है, है ना, क्योंकि माइनिंग वगैरह से उनको ज़्यादा फ़ायदा हो जा रहा है तो उनको ज़रूरत नहीं पड़ रही है, जबकि दूसरी जगह पर इंडिया आज भी एग्रीकल्चर पर ही डिपेंडेंट है, ठीक है। भले ही जो सर्विस सेक्टर है वो इंडिया में भी बढ़ रहा है, बट उस तरीके से नहीं बढ़ रहा है। Like Indian economy, the Brazilian economy is also a mixed economy. हम लोग जानते हैं Economy जिस तरीके से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मिक्स्ड Economy को चुना था, उसी तरीके से जो ब्राज़ील की Economy है वो भी मिक्स्ड Economy है, ठीक है। Both the Indian and Brazil economy are developing economy. दोनों ही डेवलपिंग कंट्री है, डेवलपिंग इकोनॉमीज है। उनका जो पर कैपिटा इनकम है वो काफ़ी ज़्यादा कम है डेवलप्ड कंट्रीज से, जैसे USA. It is interesting to note that though India has a higher national income as compare to Brazil, the per capita income of India is lower than Brazil. देखो यहाँ पे हम लोगों ने जब ग्राफ देखा तो यहाँ पे इंडिया आगे था, ये क्या था हम लोगों का ग्रॉस नेशनल इनकम था, बट ये क्या हम लोगों का ये पर कैपिटा इनकम है, तो ये हम लोगों का कम है as compare to Brazil, but उसमें हम लोग आगे हैं, ठीक है।
Can you think of a season for the same? Use the following table and make a polyline graph with the help of computer. Polyline graph मतलब इस तरीके से आपका होता है, ठीक है, इस तरीके से आप लोग उसको बनाते हो। तो पॉलीलाइन ग्राफ देखो, आपका लाइन ग्राफ कैसा होता है, लाइन ग्राफ ऐसा होता है। तो यहाँ पे कैसी है, तीन कंट्री है, तो आप लोग तीन तीन बनाओगे। I should make for you, okay. तो सबसे पहले मैं यूएसए को दिखाता हूँ ब्लू लाइन से। तो ये हो गया यूएसए, जो बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया, आसमान छू गया। फिर मैं दिखाता हूँ इंडिया को, इंडिया काफ़ी कम है, यहाँ से शुरू हुआ यहीं पे रह गया। फिर मैं दिखाता हूँ ब्राज़ील का, ब्राज़ील यहाँ से शुरू हुआ, इंडिया से थोड़ा सा ज़्यादा आगे है। तो ये पॉलीलाइन ग्राफ होता है, ठीक है, एग्जाम में नहीं आएगा, don't worry. United State developed country है, जो पॉपुलेशन है इसकी कंट्री कंट्री की वो काफ़ी ज़्यादा वेल एजुकेटेड है, इसीलिए इस कंट्री का जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा है। मॉडर्न टेक्नोलॉजी में मैकेनिकल स्ट्रेंथ मशीन पे ज़्यादा ज़्यादा ये डिपेंडेंट रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ है इनका। और ये कंट्री जो है वो इंडिया ब्राज़ील से काफ़ी ज़्यादा आगे है। इंडिया ब्राज़ील तो डेवलपिंग कंट्री है, और ये कंट्री का जो progressing progressing in the field of technological advancement, education and industry, अभी हमारी कंट्री में हंड्रेड परसेंट लोग शिक्षित ही नहीं हुए हैं, तो हम लोग कैसे इतना आगे जाएंगे, जबकि अमेरिका में हंड्रेड परसेंट लोग शिक्षित हो चुके हैं। So would you have thought, ठीक है, जब हम लोग एजुकेटेड ही नहीं हुए हैं अभी तक, तो मशीन बाकी सब में कहाँ से हम लोग जाएंगे, पहले ये तो हम लोग क्लियर कर जाएं। National per capita income of country is low. India's per capita income seems to be even lower as India size is very very large. India का जो इनकम है वो इसीलिए कम है क्योंकि साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है इंडिया का, एज you know, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को नीचे देखो ये मैप दिया गया है, इस मैप के बेसिस पे वो क्वेश्चन आंसर करने हैं, ठीक है। तो कॉफ़ी कहाँ उगती है, राइस कहाँ उगते हैं, कॉर्न कहाँ उगते हैं, इनको एक एक बार देख लेना। वैसे तो पूरे एरिया में ही उगते हैं, तो इनके आने के चांसेस नहीं है, ठीक है। एग्रीकल्चर के बारे में देखते हैं ब्राज़ील का। In Brazil the agriculture is the main occupation of the people living in the highland and coastal area. वो लोग जो हाईलैंड और कोस्टल एरिया में रहते हैं उनके लिए एग्रीकल्चर सबसे मेन occupation है, ठीक है, बट सिर्फ उन्हीं के लिए, इसीलिए 5.5% है सिर्फ। फेवरेबल क्लाइमेट टोपोग्राफी की वजह से वहाँ पे जो क्रॉप्स हैं वो अलग अलग तरीके के लोग उगा सकते हैं। टोपोग्राफी मतलब हिल्स, माउंटेन्स एक्सेट्रा, और फेवरेबल क्लाइमेट मतलब अच्छा क्लाइमेट, सुइटेबल क्लाइमेट। राइस और मेज़ जो है वो वहाँ के मेन सीरियल क्रॉप्स हैं। प्रोडक्शन जो है मेज़ का वो लार्जली कॉन्सेंट्रेटेड है सेंट्रल पार्ट में, ठीक है। मक्की जो है, मक्का है, तो उसका जो प्रोडक्शन है वो बीच में सबसे ज़्यादा है, सेंट्रल पार्ट में। Okay, so commercial crops like coffee, cocoa, rubber, soybean and sugar cane are also cultivated on a large scale. ये सब क्रॉप्स यहाँ पे भी कल्टीवेट किए जाते हैं। You should remember all these names. Okay, one sentence आया तो फंस जाओगे। Brazil is the largest exporter of coffee and soybean in the world. Brazil सबसे ज़्यादा एक्सपोर्टर है कॉफ़ी का एज वेल एज सोयाबीन का पूरी दुनिया में। The major state growing coffee are Minas Gerais, ठीक है, Minas Gerais and Sao Paulo. Beside these crops production of fruits, ठीक है, इन क्रॉप्स के अलावा फ्रूट्स भी यहाँ पर ज़्यादा बनते हैं, जैसे बनाना हो गया, पाइनएप्पल हो गया, ऑरेंज हो गया, सिट्रस फ्रूट हो गया, इनकी भी यहाँ पे ज़्यादा काफ़ी अच्छे से प्रोडक्शन होती है। कैटल, शीप, गोट, ये सब भी यहाँ पे रेयर किए जाते हैं सवाना ग्रास लैंड में साउथ में, ठीक है, रियर्ड मतलब इनका अच्छे से एनिमल हस्बेंड्री की तरह। कॉन्सिक्वेंटली उसी तरीके से जो मीट और डेयरी प्रोडक्ट है वो भी लार्ज स्केल पे यहाँ पे प्रोड्यूस किए जाते हैं। अब हम लोग देखते हैं माइनिंग कैसा है ब्राज़ील में। The eastern part of Brazil is rich in various types of minerals, iron ore, manganese, nickel, chrome, bauxite, tungsten, diamond etcetera. ये सब यहाँ पे पाए जाते हैं ईस्टर्न पार्ट में ब्राज़ील के, ठीक है। वेरियस टाइप्स ऑफ मिनरल्स यहाँ पे पाए जाते हैं। बगल में आप लोग इमेज देख सकते हो ब्राज़ील में कैसे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ होती है ब्राज़ील और इंडिया का। देखो आग लगी पड़ी है यहाँ पे, यहाँ पे इंडिया वाले काम कर रहे हैं, ठीक है। Inaccessibility, lack of knowledge of potential reserves of resources, dense forest etcetera are the factor which have led to limitation in the mining in the interior part of the country. जो वहाँ पे घने घने जंगल हैं और कुछ रिसोर्सेज को रिजर्व करके रखा गया है, नॉलेज नहीं है कि कहाँ पे कौन सा रिसोर्स मिलेगा, इनएक्सेसिबिलिटी है मतलब वहाँ तक पहुँच नहीं सकते, इसकी वजह से जो माइनिंग है इंटीरियर पार्ट में कंट्री के वो थोड़ा लिमिटेड हो गई है। Nevertheless because of increasing demand in the country mining work has developed well in the highland region. But क्योंकि डिमांड बढ़ रही है वहाँ पे लोगों की, तो हाईलैंड रीजन में जो माइनिंग है वो डेवलप हो गई है। अब देखते हैं फिशिंग कैसा है। यहाँ पे एक कूल फैक्ट दिया है डू you know करके, एक अमेरिकन डॉलर का जो कीमत होता है वो तीन होता है ब्राज़ील में, और इंडिया में चौंसठ रुपये होता है। हालाँकि अब चौंसठ चौहत्तर बन चुका है, ठीक है, हमेशा ये चेंज रहते रहता है, समझे। तो ब्राज़ील में एक डॉलर का वैल्यू होता है तीन रुपये, तीन रुपये, नहीं तो ब्राज़ीलियन रियल, ब्राज़ीलियन रियल है वहाँ की करेंसी, ओके, मतलब तीन रियल, तीन रियाल। और यूएस में एक डॉ-, एक डॉलर जो होता है उसकी इंडिया में कीमत होती है चौंसठ रुपये, हालाँकि आज ये चौहत्तर है। Brazil has a sea coast of around 7,400 kilometer as you have seen in the third chapter and excellent fishing grounds of the South Atlantic coast. Meeting of the warm Brazil current and the cold Falkland current of the coast of southeast Brazil makes it good fishing ground. तो साउथ ईस्ट जो है ब्राज़ील का, वहाँ पे फिशिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। एक तो इन लोगों का सी कोस्ट जो है वो 7,400 का है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फिशिंग आप लोग कर सकते हो, पूरा का पूरा एरिया आपके पास पड़ा है। Traditionally fishing has been carried out, sorry, traditionally fishing has been carried out on by small group of individual fisherman using primitive technique and equipment. पहले के टाइम पे वो, अ, एक डंडा लेना, डंडे पे एक रस्सी टांगना और यहाँ पे चारा लगा के फिशिंग करना, ऐसा किया करते थे। बट आज के टाइम पे हम लोग नई नई टेक्निक्स को सीख चुके हैं और हम लोग वो फालतू फिशेस को नहीं पकड़ते, हम लोग sword fish, shrimps, lobster, sardine इन सबको पकड़ते हैं।
Fish resources are on the Amazon river are not exploited much and fishing only take place at small scale. Fishing काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कम होती है, इसीलिए जो मछलियाँ अमेजॉन रिवर के पास रहती है उनको एक्सप्लॉइट नहीं किया जाता है। अब देखते हैं agriculture in India. Unlike Brazil, India's agriculture contributes more towards GDP. जैसे ब्राज़ील बहुत कम कंट्रीब्यूट करता था, बट इंडिया का जो एग्रीकल्चर है वो साठ परसेंट, ठीक है, साठ परसेंट जो है इंडिया का वो लैंड कल्टीवेशन के अंदर है। और साथ ही में इंडिया ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज्ड है पॉपुलेशन में। सोचो सौ परसेंट लैंड में से सात परसेंट पर तो कल्टीवेशन होता है, नहीं होगा तो भूखे मर जाएँगे हम लोग, है ना। Rich soil, level plains, high percentage of cultivable land, wide climatic variety, long growing season etcetera provide a strong base to agriculture. ठीक है, मतलब लेवल प्लेन्स हैं ऐसे सीधे, रिच सॉइल, सॉइल में मिनरल्स काफ़ी ज़्यादा है, हाई परसेंटेज है कल्टीवेबल लैंड का, वाइड क्लाइमेटिक वैरायटी हमारे इंडिया में, लॉन्ग ग्रोइंग सीजन है जिसकी वजह से काफ़ी अच्छे से एग्रीकल्चर हम लोग कर सकते हैं। आपको क्वेश्चन आ सकता है what could be the reason behind the good agriculture in India. ठीक है, आ, तो ऐसा आप लोग लिख सकते हो। Has been a long standing activity, India में जो एग्रीकल्चर है वो लॉन्ग स्टैंडिंग एक्टिविटी भी है। Indian agriculture is mainly subsistence type. ठीक है, इंडियन एग्रीकल्चर जो है वो सिर्फ काम चलाने के लिए, मतलब सबसिस्टेंस मतलब क्या, जीवन निर्वाह, बस जीवन निकल जाए उतने में, एक्सपोर्ट के लिए नहीं। ठीक है, तो इंडिया में जो राइस होता है, वीट होता है, मेज़ होता है, सोरगम, मिलेट्स, इन सब का ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे प्रोड्यूस होता है, प्रोडक्शन होता है। और tea, coffee, rubber, cash crop जैसे sugar cane, cotton, jute etcetera, ये सब भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं। बट इंडिया जो है वो फ्रूट और वेजिटेबल के लिए ज़्यादा जाना जाता है, ये यहाँ से ज़्यादा प्रोड्यूस किए जाते हैं। ठीक है, अब देखते हैं फिशिंग, इंडिया में फिशिंग कैसी है। फिशिंग जो है इंडिया में वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनकी Economy में काफ़ी बड़ा रोल वो प्ले करती है। इंडिया जो है वो फिशेस का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। ठीक है, मरीन में भी और इनलैंड भी, मतलब उसकी मरीन फिशिंग हो या इनलैंड फिशिंग हो, इनलैंड मतलब अ, इंडिया में और मरीन मतलब जैसे समुद्र वगैरह में जाके, ओशन वगैरह में जाके वहाँ पे, तो दोनों में ही इंडिया काफ़ी ज़्यादा माहिर है। Fish fisheries help in augmenting food supply. ठीक है, तो फिशरीज़ की वजह से जो फूड सप्लाई होता है उसको पूरी तरीके से वो फुलफिल करने में मदद करता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, है ना। जैसे अभी फ़िश पकड़ने के लिए एक कंपनी है, फ़िश पकड़ने के लिए उसको काम करना है तो किसी ना किसी को बुलाएगा, तो उसके लिए एम्प्लॉयमेंट आ जाती है, न्यूट्रिशनल लेवल बढ़ जाता है, फॉरेन एक्सचेंज मिल जाता है क्योंकि फॉरेन में फ़िश वगैरह ज़्यादा चलती है। फ़िश जो है वो हमारी डाइट में काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है। ठीक है, वो लोग खास करके जो लोग कोस्टल एरिया में रहते हैं, जैसे केरला वाले, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गोवा, महाराष्ट्र के लोग। इंडिया की जो कोस्ट लाइन है वो ब्राज़ील से सौ किलोमीटर ज़्यादा है, that is seven thousand five hundred kilometre.
Marine fishing accounting for about 40% of the total annual production of fish and being confined to coastal waters in the west from Kutch, Malabar coast to Coromandel coast in the east. ठीक है, तो हमारी इंडिया में जो इनलैंड फिशिंग है वो 60% है हम लोगों की, ठीक है, और जो मरीन फिशिंग है वो कितनी है, वो 40% है। तो जो एनुअल प्रोडक्शन होता है 100% का, उसमें से 40% मरीन फिशिंग होता है और 60% अपने इंडिया से होता है, कोस्ट वगैरह से 40%। So on the eastern coast, ठीक है, ईस्ट में जो कोरोमंडल कोस्ट में जो मछलियाँ पाई जाती हैं वो है सरडाइन, मैकरल, बॉम्बे डक और प्रॉन्स। ठीक है, on the eastern coast the important fish are horse, mackerels, clupeids and silver bellies. Eastern coast पे ये इंपॉर्टेंट फिशेज है। Which are the important fishes in the eastern coast, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, so you should remember that. Fresh water fishing is carried on in river. Fresh water fishing जो होती है वो रिवर में करते हैं, कैनाल में करते हैं, इरिगेशन चैनल में भी करते हैं। इरिगेशन चैनल मतलब खेत में पानी जाने के लिए ऐसा बना रहता है ना कि यहाँ से ट्यूबवेल चलाएँगे, यहाँ से पानी डालेंगे, ऐसा घुमा घुमा के बहुत बड़ा रास्ता रहता है ना। तो मैं इसको प्रॉपरली पहले बना ही देता हूँ। तो यहाँ से फिर ट्यूबवेल चलाई जाती है और पानी बहते बहते लास्ट में हम लोगों का इस तरीके से इस कैनाल इरिगेशन, इरिगेशन कैनाल से लास्ट में खेत पे पहुँचता है। तो यहाँ पे मछलियाँ भी कभी-कभी आके फंसी रहती है, तो वहाँ पे भी फिशिंग की जाती है। सिल्वर बेलीज कार्प जिसको हम लोग चोपड़ा बोलते हैं, ये सब भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा important fish fresh water varieties हैं। ठीक है, 60% जो इंडिया का टोटल फिश प्रोडक्शन है वो इनलैंड फिशरीज से आता है, ये तो अभी बताया मैंने। ठीक है, 100 में से 40% मरीन फिशिंग था और 60% आपका इनलैंड फिशिंग था। 60% क्या है? 60% है इनलैंड मतलब हमारे इंडिया से, और 40% कोस्ट वगैरह से, ठीक है, मतलब मरीन। चलो माइनिंग इन इंडिया, अब देखते हैं माइनिंग कैसी रहती है इंडिया में। छोटा नागपुर प्लेटो जो है इंडिया का, वहाँ पे स्टोर हाउस है वो अलग-अलग मिनरल्स का, तो माइनिंग यहाँ पे मेन occupation है लोगों का। Coal is mined in Korba in Chhattisgarh and in eastern Maharashtra. Mineral oil wells are found in Digboi in Assam. Oil का कुआँ, तेल का कुआँ कहाँ पाया जाता है? दिगबोई में पाया जाता है आसाम के, ठीक है। साथ ही में छत्तीसगढ़ और कोल जो रहता है, कोयला जो रहता है वो कोरबा में पाया जाता है और साथ ही में महाराष्ट्र में। और Mumbai high in Arabian sea near Maharashtra, यहाँ पे भी ऑयल वेल्स पाए जाते हैं, ठीक है, मुंबई हाई में। कालोल जो होता है, कालोल और कोयाली जो होता है गुजरात में, ये यहाँ पे, यहाँ पे भी हम लोगों का मिनरल ऑयल वेल पाया जाता है। सो आपको क्वेश्चन आ सकता है कि मिनरल ऑयल वेल कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो दिगबोई में जो कि आसाम में है, मुंबई हाई में, कालोल और कोयाली में जो कि गुजरात में है, अरेबियन सी में मतलब मुंबई हाई जो कि अरेबियन सी में है महाराष्ट्र के पास। Reserve of mineral oil and natural gas have been discovered at the mouth of river Godavari, मतलब mouth of river Godavari in the sense coastal area पे, तो वहाँ पे ये गोदावरी रिवर पे ये डिस्कवर किया गया था। स्टोन लाइक मार्बल्स भी वहाँ पे पाए जाते हैं राजस्थान में, और कुड्डपा पाया जाता है आंध्र प्रदेश में, ठीक है। Cuddapah was found in, in which state, ऐसा आपको एमसीक्यू में आ सकता है, हम लोगों को आया था, so you should be careful about that. Industries in Brazil, अब देखते हैं ब्राज़ील में इंडस्ट्रीज कैसी है।
ज़्यादातर जो इंडस्ट्रीज़ है उसमें आयरन और स्टील प्रोडक्शन का काम चलता है, ऑटोमोबाइल असेंबली का काम चलता है, मतलब कार वगैरह बनाने का, पेट्रोलियम प्रोसेसिंग चलता है, पेट्रोलियम बनाने का, केमिकल प्रोडक्शन चलता है और सीमेंट मेकिंग चलता है। ठीक है, ये ज़्यादातर चलता है मेजर इंडस्ट्रीज़ में। फिर technological based industries have been the most dynamic in recent year, but आजकल टेक्नोलॉजिकली जो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ है वो ज़्यादातर डायनेमिक रही हैं, वो ज़्यादा काबिल रही हैं आजकल। Similarly food processing like sugar industries, sugar industries, cotton textile, silk और वूलन की जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो भी आजकल ज़्यादा अच्छे से डेवलप हो गई हैं। Most large industries concentrated in the south and south east. ज़्यादातर इंडस्ट्रीज़ कहाँ है? साउथ और साउथ ईस्टर्न पार्ट में। किसके? ब्राज़ील के। नॉर्थ ईस्ट जो है ब्राज़ील का वो अभी भी ट्रेडिशनली पुअरेस्ट पार्ट है ब्राज़ील का, ठीक है, बट यहाँ पे भी अलग-अलग इन्वेस्टमेंट करके लोग इसको नया करने की सोच रहे हैं, मतलब अच्छा करने की सोच रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को एक नई चीज़ आई है, ठीक है, ब्रिक्स वगैरह आप लोग जानते होंगे, यहाँ पे कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस के नाम लिखे हैं, ठीक है, O N G C oil and natural gas commission as you know, ये सब आपको मालूम है, ठीक है, ये सब आपको आएगा नहीं वैसे। तो ये सब लोगोज़ हैं अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ के, इंडिया और ब्राज़ील के, जैसे, अ, central silk board, O N G C, ये सब इंडिया का है, और, अ, महाराष्ट्र ये भी, आर सी एफ, ठीक है, C L W locomotive work, R A, ये भी इंडिया का है, ये सब हम लोगों का इंडिया का है, ठीक है। अब देखते हैं industries in India. Distribution of industries in India is highly uneven, मतलब हमारे इंडिया में जो डिस्ट्रीब्यूशन है इंडस्ट्रीज़ का वो अनइवन है, कहीं पे ज़्यादा है, कहीं पे कम है, कहीं पे है ही नहीं, कहीं पे बहुत ज़्यादा है, ऐसा है। This is so partly on account of uneven distribution of the necessary raw material and power resources and partly due to the concentration of enterprises, financial resources and other necessary condition in large town. तो काफ़ी अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पे, रॉ मटेरियल हो गया, पावर रिसोर्स हो गया, ठीक है, ये इसलिए क्योंकि एंटरप्राइज का कॉन्सेंट्रेशन, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, ये सब कॉन्सेंट्रेट नहीं हो पा रहे लार्ज टाउन्स में। कहीं पे अगर अच्छी फाइनेंशियल कंडीशन है तो वहाँ पे बढ़िया से ये हो जाएगा, कहीं पे अच्छी नहीं है तो नहीं बनेगा, कहीं पे कम अच्छी है तो बन जाएगा, थोड़ा बन जाएगा, है ना, ऐसा। झारखंड, उड़ीसा, जिसके साथ छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश भी एडजॉइन है, ठीक है, सब पार्ट्स हैं राजस्थान के और कर्नाटक और तमिलनाडु के, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा मेटालिक मिनरल्स पाए जाते हैं। Jharkhand, Odisha adjoining Chhattisgarh and Madhya Pradesh, parts of Rajasthan, Karnataka and Tamil Nadu account for the reserve of metallic minerals. This area therefore particularly the north eastern part of the peninsula. Peninsula मतलब जो साउथ फ्लोइंग, अ, रिवर है हम लोगों का, साउथ फ्लोइंग, वो हम लोगों का पेनिनसुला होता है। तो यहाँ पे हाई कॉन्सेंट्रेशन है मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज़ का। मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज़ मतलब जो एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स पर काम करते हैं उन लोगों का, ठीक है, साइंस में आप लोगों ने एट्थ चैप्टर में देखा है। With almost all the steel centre situated here, हर एक स्टील सेंटर यहाँ पे सिचुएटेड है। Availability of large quantities of coal and refractory material along with cheap power from the Damodar Valley Corporation and a number of thermal power project has added to the advantage. इसके कारण जो बिजली वगैरह है, दामोदर वैली कॉरपोरेशन है, थर्मल पावर है, इसकी वजह से क्या हुआ है कि वहाँ पे एडवांटेज मिला है उनको उसको आगे बढ़ाने का। राजस्थान में कॉपर, लीड, जिंक का होता है, ठीक है। कर्नाटक में स्टील, मैंगनीज और एल्यूमिनियम की इंडस्ट्रीज़ है। तमिलनाडु में एल्यूमिनियम मेटल की इंडस्ट्रीज़ हैं। अच्छे से अंडरलाइन करते चलो। एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ मतलब एग्रीकल्चरल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ जो हैं, जिसमें कॉटन, ज्यूट, शुगर आता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है रॉ मटेरियल प्रोड्यूसिंग एरिया में। मतलब जहाँ पे कच्चे माल का प्रोडक्शन होता है वहाँ पे ये ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, like UP. Forest based industries जो हैं, जिसमें इंक्लूडेड रहता है paper, plywood, matches, resin, lac, ये सब आजकल इंक्रीज हो रहा है फॉरेस्ट एरियाज में अलग अलग स्टेट के। Coastal belt of Kerala has a heavy concentration of coir, copra and fish canning industries. ठीक है, तो कोस्टल बेल्ट जो है केरला का, वहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन है coir, copra, fish canning industries का। ठीक है, कैन में आप लोगों ने फिशेस को देखा होगा, खाया भी होगा, उसी तरीके से यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ हैं। ठीक है, यहीं पे बनाया जाता है। कोयाली, दिग्बोई, नूनमती, ठीक है, एंड बोंगाई गाँव, बोंगाई गाँव, ये बोंगाई गाँव है हम लोगों का। Refineries are situated close to the petroleum produced in areas and Mathura and Barauni refineries in the interior away from the coast and oil producing areas. Mathura Barauni refineries जो हैं इंटीरियर में, वो कोस्ट और ऑयल प्रोड्यूसिंग एरिया से दूर हैं। डिस्ट्रीब्यूशन जो है सीमेंट इंडस्ट्री का, वो भी हाईली कंडीशनड है। ठीक है, जहाँ पे रॉ मटेरियल है वहाँ पे है, जहाँ पे नहीं है वहाँ पे नहीं है। Gujarat, Rajasthan and Tamil Nadu produce the bulk of salt in the country. सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो होता है सॉल्ट का वो होता है गुजरात, राजस्थान और तमिलनाडु से बल्क प्रोडक्शन। क्यों? क्योंकि ये सभी आप लोग देखोगे तो कोस्टल के पास आते हैं ना, गुजरात हो गया, तमिलनाडु हो गया, ये कोस्ट के पास आते हैं, तो वहाँ पे सॉल्ट का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। Mechanical engineering, electrical, automobile, fertilizers and numerous consumer industries which show little bias for raw material have come up all over the country with heavier concentration near the big cities. जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रिकल, ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन है, फर्टिलाइज़र की कंपनी है और अलग अलग जो इंडस्ट्रीज़ हैं जिन्होंने रॉ मटेरियल की वजह से अलग अलग जगह पर बनाने का निश्चित नहीं किया था, वो भी आजकल आ रही हैं। ठीक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट देख लेते हैं हम लोग इंडिया का। ठीक है, वैल्यू जो है वो यूएस डॉलर में है। तो इंडिया ने एक्सपोर्ट से इतना अर्न किया, इंपोर्ट से इतना गंवा दिया, एक्सपोर्ट से इतना अर्न किया, इंपोर्ट में इतना गंवा दिया, एक्सपोर्ट में इतना अर्न किया, इंपोर्ट में इतना गंवा दिया। तो देखोगे तो इंडिया ज़्यादा इंपोर्ट करता है, एक्सपोर्ट कम कर पाता है, जिसकी वजह से घाटा हो जाता है। ठीक है, तो ब्राज़ील का देखो तो जस्ट उल्टा है, ब्राज़ील ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, कम इंपोर्ट करता है हर साल देखो तो इसके वजह से जो ब्राज़ील की Economy है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ठीक है, और ब्राज़ील का जो ट्रेड है वो बैलेंस्ड है, क्योंकि लोगों का इंपोर्ट एक्सपोर्ट में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। और इंडिया का अनबैलेंस्ड है, क्योंकि देखो यहाँ पे ग्यारह हज़ार का फ़र्क आ गया, सॉरी जो भी है वन लाख टेन थाउजेंड या जो भी है उतना फ़र्क आ गया। यहाँ पे भी देखोगे तो एक लाख दस हज़ार का फ़र्क आ गया है ना, तो इसके वजह से प्रॉब्लम होती है इंडिया में। और यहाँ पे देखो एक लाख अस्सी हज़ार का फ़र्क आ गया, लुक एट this.
यहाँ पे भी देखो डेढ़ लाख का फ़र्क आ गया, तो कैसे आगे बढ़ेंगे हम सब। Brazil mainly export iron ore, coffee, ठीक है। अभी हम लोग ब्राज़ील का देखते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट, क्या क्या वो एक्सपोर्ट करती है। तो Brazil iron ore, coffee, cocoa, cotton, sugar, tobacco, oranges और बनाना को एक्सपोर्ट करती है। साथ ही में मशीनरी, केमिकल प्रोडक्ट और fertilisers, wheats, heavy vehicles, mineral oil और ल्यूब्रिकेंट को वो इम्पोर्ट करती है। और इसके मेजर ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं Germany, USA, Canada, Italy, Argentina और सऊदी अरेबिया, ठीक है, सऊदी अरेबिया और इंडिया। और ट्रेड से ही लोग 25% अपना जीडीपी बनाते हैं, है ना। सोचो 25% जीडीपी लोग ट्रेड से बनाते हैं और हम लोग ट्रेड से घटा देते हैं अपना GDP, that's why we are very far away. तो इनका मेन पार्टनर कौन है? USA, Canada, Italy, Argentina, Saudi Arabia, Germany और इंडिया। क्या क्या एक्सपोर्ट करते हैं? कोकोवा, कॉटन, शुगर, टोबैको, तीन नाम याद रखो। Import, fertiliser, wheat, heavy vehicle etcetera. अब इंडिया का कैसा हाल है? इंडिया ज़्यादातर चाय, आम, coffee, spices, leather, leather goods, iron ore, cotton, silk, textile, ठीक है, ये सब वो क्या करता है? एक्सपोर्ट करता है। और इम्पोर्ट क्या करता है? इम्पोर्ट करता है पेट्रोलियम, मशीन, मोतियाँ, प्रीसियस स्टोन, गोल्ड, सोना, चांदी, ये सब वो इम्पोर्ट करता है। दवाएँ, पेपर, ये सब वो इम्पोर्ट करता है। इसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। अगर हमारे इंडिया में जो डॉक्टर वगैरह बनते हैं, साइंटिस्ट वगैरह बनते हैं, सब पैसे के चक्कर में चले जाते हैं यूएसए, इसलिए यूएसए आगे जा रहा है। अगर वो अपनी देश की सेवा करें यहाँ पे रह के, तो कितनी अच्छी अच्छी दवाइयाँ हमारे यहाँ ही बन जाए, हमें ज़रूरत ना पड़े इम्पोर्ट करने की। अभी भी कुछ ऐसी मर्ज की दवाइयाँ हैं जो सिर्फ वहीं से आती हैं, यहाँ पे बनती ही नहीं है, वो मंगानी पड़ती है, इम्पोर्ट करनी पड़ती है। इसी की वजह से हमारा इम्पोर्ट ज़्यादा है एक्सपोर्ट से कंपेयर में, ठीक है। इंडियाज मेजर ट्रेडिंग पार्टनर कौन है? UK, USA, Germany, Japan, Russia, China और ब्राज़ील एक्सेट्रा, ये सब। अब यहाँ पे देखो ब्रिक्स के बारे में दिया है। ब्रिक्स मतलब इसका फुल फॉर्म है Brazil, Russia, India, China, South Africa. Okay, B R I C S, BRICS, इससे ये बना हुआ है। तो ब्राज़ील और इंडिया दोनों ही इसके मेंबर्स हैं। Indian company set up industrial centres all over Brazil and invested lot of capital. India ने अपनी कंपनी को ब्राज़ील में काफ़ी ज़्यादा सेटअप किया है और सेटअप करने में काफ़ी ज़्यादा पैसे लगाए हैं। इंडियन कंपनीज जो हैं उन्होंने इन्वेस्ट किया है IT, pharmacuti, pharmaceuticals, energy, agri business, mining, engineering, auto sector, यहाँ पे उन्होंने ज़्यादा इन्वेस्ट किया है इंडियन कंपनीज ने। Brazil's footprints in India is smaller but important, मतलब ब्राज़ील ने भी इंडिया में अपना कुछ ना कुछ सेटअप किया है, बट छोटा है, बट फिर भी इंपॉर्टेंट है। ब्राज़ीलियन कंपनी ने यहाँ पे ऑटोमोबाइल, आईटी, इंफॉर्मेशन, वो सब आईटी जो होता है हम लोगों का, mining, energy, biofuel, footwear sector में अपना क्या किया है, सेटअप किया है इंडिया में अपनी कंपनीज को। अब दो कूल फैक्ट यहाँ पे दिए हैं। Brazil has been the largest producer of coffee for the last 150 year, 150 साल का रिकॉर्ड है, ठीक है। The plant belong originally to the Ethiopia. It was the first brought to Brazil by some French settlers who established in the state of Para and in the earliest eighteenth century coffee farms are called as fazendas. Coffee farm को क्या बोलते हैं? फजेंडास। और जो चाय था उसको यूरोप वाले लेकर, सॉरी फ्रेंच वाले लेकर आए थे ब्राज़ील में, पारा में, और वहाँ पे उन्होंने इसको ओरिजिनेट किया। और देखो आज ब्राज़ील कहाँ से कहाँ पहुँच गया। टैक्सेस जो है वो इंपॉर्टेंट पार्ट है Economy और ट्रेड के किसी भी कंट्री के, और इंडिया भी आजकल जीएसटी पर स्विच कर चुका है, है ना। पहले बहुत सारे टैक्स थे, तो इसीलिए आजकल सिर्फ एक ही टैक्स है पूरी कंट्री में, वरना इतना टैक्स था कि क्या बताऊँ मैं आपको, याद भी नहीं रहेगा। ब्राज़ील ने भी यही सिस्टम अडॉप्ट किया है, बट 1984 से ही अडॉप्ट किया है। हमने तो 2016 या 14 में आई थिंक अडॉप्ट किया, 16 में अडॉप्ट किया, ठीक है। 2017 फर्स्ट जुलाई को हम लोगों ने अडॉप्ट किया। Like India, Brazil too GST has various slab. Brazil में भी अभी जीएसटी चलने लगा है। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर खत्म होता है। यहाँ पे आप लोगों को देखो रिकॉर्ड दिया गया है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, ठीक है। इंडिया ब्राज़ील का ट्रेड कैसा है, देखो ये क्या है, लाल वाली लाइन दिखा रही है ब्राज़ील से क्या क्या मंगाया है इंडिया ने, और ब्लू वाली लाइन दिखा रही है ब्राज़ील को क्या क्या बेचा है इंडिया ने। ओके, तो कौन से साल में जो वैल्यू थी एक्सपोर्ट की ब्राज़ील की, वो एक्सीड कर रही है इंपोर्ट को ब्राज़ील से। देखो भाई कौन सा साल है, ठीक है, मतलब एक्सपोर्ट ज़्यादा किया है का इंपोर्ट कम किया है। देखो ये साल है ना, ये कौन सा साल है, ये 2014 है। तो ऐसे ही आपको हर एक का आंसर ढूंढना है, ठीक है। चलिए अगले लेक्चर में मिलेंगे तो हम लोग नाइन्थ चैप्टर देखेंगे। कोई डाउट हो तो आप लोग ज़रूर लिखें कमेंट बॉक्स में।